आपसे और पूछना चाहूँगा, आपने मुसलमानों की बात की, पर महाराष्ट्र में यहाँ पे मराठा सेंटिमेंट जो है वो क्या भारतीय जनता पार्टी के अभी थोड़ा अगेंस्ट है? यहाँ पे मराठा एजिटेशन हुआ, मनोज जरांगे पाटिल जी ने जो है एजिटेशन किया, आज भी कुछ क्लैरिटी है क्या इसमें, क्या मराठा भारतीय जनता पार्टी के साथ है? और ये एक बहुत बड़ा वोट ब्लॉक है यहाँ पे।
देखिए, पूरी मराठा समाज समझता है कि अगर उनके हितों की रक्षा कोई कर सकता है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, और मोदी जी और यहाँ पे हमारी महायुति की सरकार, ये जो डबल इंजन सरकार है, यही मराठा हितों का आरक्षण कर सकती है।
जी।
वो जानते हैं कि उनका वोट अगर इधर उधर दे दें तो विफल हो जाएगा, ना कोई चुन के आ पाएगा, ना कोई उनके हितों की रक्षा कर पाएगा। तो मुझे पूरा विश्वास है कि मराठा भाई बहन महाराष्ट्र के मोदी जी के साथ है और मोदी जी को ही समर्थन, आशीर्वाद देंगे।
पीयूष जी, मुंबई नॉर्थ आपकी सीट भारतीय जनता पार्टी का गढ़ रहा है, पिछली बार भी बहुत भारी जीत हुई थी, क्या पिछले बार के मार्जिन को बीट कर पाएंगे आप?
ये तो जनता जनार्दन ही तय करती है क्या बीट कर पाएंगे क्या नहीं, पर अभी तक जो स्नेह, जो आशीर्वाद, जो समर्थन जमीन पे मुझे मिला है, जहां जहां मैं गया हूं मैंने देखा है, झुग्गी झोपड़ी हो, कोई समाज हो, कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है, कोई ऐसा पूरे प्रदेश में, पूरे कॉन्स्टिट्यूएंसी में, क्षेत्र में मेरे को क्षेत्र नहीं दिखा, लोग नहीं मिले जिनका रत्ती भर भी मैंने नेगेटिविटी देखी हो।
जी।
समाज का हर वर्ग आज मोदी जी के साथ जाना चाहता है। ये वोट तो मोदी जी के लिए आशीर्वाद के रूप में उत्तर मुंबई के लोग देंगे। मोदी जी की गारंटी और मेरा दृढ़ संकल्प कि मुझे मोदी जी की गारंटी उत्तर मुंबई के लोगों के जीवन तक पहुंचानी है और उत्तर मुंबई को उत्तम मुंबई बनाना है, ये मेरी निष्ठा। मुझे विश्वास है कि बहुत ही अच्छी तरीके से लोग उतरेंगे वोट डालने, पिछली बार से अधिक वोट डालेंगे और वो वोट मोदी जी के लिए डालेंगे।
Congress के जो कैंडिडेट हैं भूषण पाटिल, वो कह रहे हैं कि आप आउटसाइडर हैं, थोड़ा मराठी वर्सेस गुजराती कलर भी देने की कोशिश जारी है, इन सब से कुछ फर्क पड़ेगा?
<laughs>
आप पहली बार मुंबईकर होने के बाद आप अपने को कैसे देखते हैं?
ये जब कोई विषयहीन होता है, जिसके पास कोई विषय नहीं हो, कोई प्रिंसिपल पॉलिसी विजन नहीं हो, किसी के पास कोई फॉलोइंग नहीं हो और मुद्दा भी नहीं हो, तो वो इस प्रकार के मुद्दों पे उतर आते हैं।
जी। जी। जी।
और मजेदार बात देखिए ना, हम सब मुंबई कर रहे हैं, आप भी मुंबई करो, मैं भी मुंबई करूं। कभी आपने अपने आप को दक्षिण मुंबई कर या उत्तर मुंबई कर बोला है क्या? आपके यहाँ इतने लोग हैं इस स्टूडियो में, मैं चाहूंगा आप सभी का एक पोल ले लीजिए। अगर एक भी व्यक्ति ऐसा बोले कि मैं मध्य उत्तर मुंबई कर हूं या मैं उत्तर पूर्व मुंबई कर हूं, हम सब मुंबई कर हैं, हमें शान है, हमें गर्व है हमारे मुंबई कर होने का।
जी। जी। जी।
Congress और उद्धव ठाकरे जी शायद मुंबई को भी बांटना चाहते हैं। देश को तो बांटने की उनकी योजना है और नीति है ही, अब वो मुंबई को भी तोड़ना चाहते हैं हिस्सों में और हमारे मुंबईकर को भी एक दूसरे के साथ लड़ाना चाहते हैं। ऐसे ही पार्टी और ऐसे ही व्यक्ति इस प्रकार के वक्तव्य दे सकते हैं। वैसे हास्य की बात है क्योंकि वर्षा गायकवाड़ और मैं, हम दोनों सेम एरिया के हैं। मैं सायन का हूँ, वो धारावी की थी, सटे हुए हैं दोनों, एक ही कॉन्स्टिट्यूएंसी है।
जी जी जी
उन्होंने ये आउटसाइडर वाली बात Congress की अध्यक्षा के रूप में शुरू की और अब वो स्वयं धारावी छोड़ के बांद्रा सांता क्रूज में आ गई है लड़ने। अब पता नहीं वो अपने आप को वह इनसाइडर मानते हैं या आउटसाइडर। आदित्य ठाकरे जी बांद्रा में रहते हैं, I think, I am sure Mumbaikar सभी जानते हैं।
ji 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 जी।
अब वहां से छोड़ के वर्ली से एमएलए बने, अब पता नहीं वो वर्ली में आउटसाइडर है या इनसाइडर है, ये भी एक देखने वाली।